केंद्री वित्यमंत्री निर्मला सीतरामंजी ने आज वित्यवर्स 2022 और 2023 का बजट पेश किया है जहाँ पर इंडिविज्वली हम रेलवेज बजट के बारे में बात करें जहाँ आज भारत में दो वंदे भारत ट्रेंश सेट चलाई जारी है जो पहली दिली से वरानसी चलती है और दूसरी दिली से कट्रा तक चलाई जाती है जहाँ पर एक ट्रेंश की कॉस्ट लगभग 100 करोड के आसपास थी वहीं बनाए गई ये trains European trains की comparison में 40% सस्ती थी और जाइर सी बात है कि इनका production बड़े पैमाने पर होगा तो इनकी जो manufacturing cost है वो भी काफी हद तक कम हो जाएगी जहाँ पर हम previous data के अबर हम बात करें तो ब्रधान मंतिरी जी ने बताया था कि 75 वंदे भाराट train sets operate की जाएगी जिनको 75 सहरों के बीच में connect किया जाएगा जिसके बाद इस project को थोड़ा सा upgrade किया गया और इनकी quantity 100 कर दी गई जिसमें लगभग 9 company ने part speed किया था लेकिन finally इस budget में 400 नई वंदे भारा train set introduce कराई गई है बनने वाली नई वंदे भारा train set ICF, MCF और RCF में अलग-अलग जगे पर तयार की जाएगी इसके साथ में budget पेश होने से पहले train 18 को बनाने वाले शुदान्तू मनी जी का एक opinion आया था कि railways पर जादा focus नहीं किया जा रहा है उनकी speed को लेकर के उनकी track facility को लेकर के तो finally इस budget में काफी बड़ी announcement की गई है इसके साथ में सुदासू मनी जी की ही देखरेक में train 18 को तयार किया गया था जिसको सिर्फ 18 महिनों के अंदर बना करके तयार किया गया था तो सुदासू मनी जी और उनकी पूरी टीम का इसमें बहुत बड़ा योगदान है कि भारत को ऐसी cost effective train मिल पाई वहीं बजट में ये भी कहा गया कि next 3 year में 100 PM गते शक्ति कार्गो टर्मिनल भी वी कसीद किये जाएंगे जो लोजिस्टिक की ववस्था को काफी हद तक बहतर कर पाएगी वहीं रेलिवेज में सुरक्षा को भी जादा इंक्रीज किया जाएगा लगबग 2000 किलोमेटर के रेल नेटवर्क को कवच एक पटिकुलर नाम दिया गया है उसके अंतरगत लाया जाएगा और यहाँ पर बिलकुल स्वादेशी और विस्वेस्थरिये तकनीक अस्तमाल किय जाएगा ताकि सिक्योरिटी जादा बढ़ाई जा सके यहाँ पर बहुत अच्छा कमुनिकेशन सिस्टम इसनवाल किया जाएगा इसे के साथ में ओन टाइम एक्शन जैसी बहुत सारी सुविधाएं उपलब्द कराई जाएगी वहीं उन्होंने कहा कि कुछ सहरों में अभ जो महरत मता किचे